हेलो दोस्तों नमस्कार, मैं Balapir Electronics यूट्यूब चैनल पर आप सभी दर्शकों का हार्दिक अभिनंदन करता हूं। दोस्तों हमारे पास देखिए आज एक इंडक्शन चूल्हा आया है बनने के लिए। कहीं कहीं लोग इसको इंडक्शन कुकवेयर भी कहते हैं। तो इस इंडक्शन में खराबी यही है दोस्तों कि इसमें सप्लाई जो है नहीं जा रहा है, इसमें डिस्प्ले नहीं बता रहा है। और इस इंडक्शन को हम आपको अच्छी तरह दिखा देते हैं क्योंकि ऐसा इंडक्शन, इस मॉडल का इंडक्शन हमारे पास पहली बार बनने के लिए आया है। तो चलिए इसका मॉडल देख लीजिए। ये देखिए दोस्तों, इसका कंपनी का नाम है यहाँ पर लिखा हुआ इन्फ, इंफ्राकुका, ठीक है। और ये देखिए यहाँ पर यह ऑन ऑफ बटन है, इसको यह डिस्प्ले पे ही ऑन ऑफ बटन बताया बनाया है। और यह टाइमर है। ये देखिए टेम्परेचर को कम माइनस और या प्लस, यह टेम्परेचर को कम और बेसी करने का काम करता है, ठीक है। और यहाँ पर देखिए एक वॉल्यूम द्वारा भी इसको कम और बेसी टेम्परेचर से किया जाता है। और आप यहाँ पर देखिए एक यहाँ पर भी नाम लिखा हुआ है कंपनी का, चाहे अब जो नाम हो, खैर हमको कंपनी से कोई लेना देना नहीं है, हमको इसको अच्छी तरह से बनाना है। तो दोस्तों चलिए इस इंडक्शन को हम पहले से भी खोल चुके हैं। देखिए इसको हम खोल दिए हैं, इसको पीछे से भी दिखाते हैं पोर्शन। ये देखिए इस किस्म का यह इंडक्शन है और इसको हम पीछे से खोल दिए हैं सारा नट वगैरह, और इसको अब हम हटा देते हैं इसका कैबिनेट ऊपर का। और ये देखिए आप अच्छी तरह आप देख लीजिए, ये देखिए यहाँ पर इसका डिस्प्ले है, यह बटन है, यह ऑन ऑफ, यह माइनस प्लस जो है टेम्परेचर को कम करने का काम करता है। और ये देखिए इसका, यही इसका मॉडल है दोस्तों, यह इसका किट है। तो दोस्तों इसमें जो दिक्कत है वो सप्लाई नहीं जा रहा है, तो चलिए हम इसको चेक करेंगे कि इसमें सप्लाई क्यों नहीं जा रहा है। तो दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे सादर प्रार्थना करता हूं कि अगर अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो कृपया वीडियो के नीचे लाल रंग से सब्सक्राइब लिखे को टच कर सब्सक्राइब कर लें, साथ ही घंटी बटन को टच कर नोटिफिकेशन को ऑल कर लें। और दोस्तों वीडियो अगर आपको अच्छा लगे तो बाएं साइड अंगूठे के निशान को टच कर लाइक कर दीजिएगा दोस्तों। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। तो दोस्तों हम सबसे पहले इसका चेक करेंगे एसी मेन कोड कि एसी मेन कोड इसका सही है कि नहीं। देखिए यही एसी मेन कोड है और यहाँ पर यह कनेक्शन लगा हुआ है, ठीक है। तो हम इसका एसी मेन कोड चेक करेंगे मीटर से। तो चलिए आपको चेक करके दिखा देते हैं। यह है एसी मेन कोड और हमारा एसी लाइन यहाँ पर आया है, यह दोनों पिन पर एसी लाइन है, ठीक है। तो चलिए देखते हैं इसका मीटर एसी लाइन का बताता है कि नहीं बताता है। तो मीटर से हम कंटिन्यूटी चेक कर लेंगे। ये रहा, और ये देखिए इसका एसी सप्लाई मेरा यहीं पर आता है, ठीक है। तो हम यहाँ पर से चेक कर लेंगे। तो चलिए दोस्तों ये देख लीजिए, अब जब मेरा जब यह एसी मेन कोड सही रहेगा तो मेरा जो है कांटा यह मीटर का शो करेगा ऐसे, ठीक है। तो देख लीजिए हम इस पर पॉइंट पर रखा और यहाँ ये देखिए मेरा इस पॉइंट पर शो कर रहा है मीटर, ठीक है, और इस पर नहीं। तो ये दूसरा वाला होगा, यहाँ वाला, यहाँ देख लेते हैं। ये देखिए दोस्तों मेरा यहाँ भी शो कर रहा है, यानी एसी मेन कोड इस यह तार जो है मेरा एसी मेन कोड का सही है और यह भी मेरा सही है, यानी इसमें एसी सप्लाई जा रहा है पर किट ऑन नहीं हो रहा है। तो हम इसी को बनाएंगे। तो सबसे पहले दोस्तों हम इस किट को खोलेंगे और देखेंगे, यहाँ पर फ्यूज लगा हुआ है, ये देखिए। पहले किट को खोल लेते हैं तब दिखाते हैं। ये देखिए ये काला वाला यह फ्यूज है, तो हम इस फ्यूज को चेक करेंगे एक बार कि एसी मेन लाइन मेरा जा क्यों नहीं रहा है। तो सबसे पहले हम इस, इस किट को खोल लेते हैं, उसके बाद चेक करेंगे। दोस्तों किट को हमने खोल दिया है और यह देखिए यह फ्यूज, यहाँ पर यह फ्यूज है। तो इस फ्यूज का हम कंटिन्यूटी चेक कर लेंगे मीटर से। अगर यह फ्यूज सही रहेगा तो मेरा कांटा मीटर का शो करेगा। तो चलिए देख लेते हैं यह फ्यूज। तो दोस्तों यह फ्यूज का कनेक्शन यहाँ है और यहाँ के बाद यहाँ आया है। तो देखते हैं कि मेरा फ्यूज बताता है कि नहीं, ठीक है। ये देखिए दोस्तों मेरा फ्यूज ओके है, मेरा फ्यूज में किसी प्रकार का कोई दिक्कत नहीं है। यह फ्यूज जो है दोस्तों मेरा बिल्कुल सही है, ठीक है। तो यहाँ सप्लाई जो है मेरा यहाँ तक आ रहा है और आईजीबीटी को यह सप्लाई जा रहा है। तो इसमें जो ज़्यादा खराब होता है वह आईजीबीटी ही खराब होता है। तो मेरा आईजीबीटी पर सप्लाई जा रहा है, इसका मतलब है कि मेरा आईजीबीटी खराब नहीं है। अगर आईजीबीटी में मेरा शॉर्ट रहता तो यह फ्यूज जो है दोस्तों ज़रूर उड़ जाता। तो एक सप्लाई और है, तो यह सप्लाई देखिए दोस्तों यहाँ पर एक डायोड लगा है दो ठो, और यह डायोड जो है दोस्तों यहाँ से होकर और इस रेजिस्टेंस द्वारा सप्लाई यहाँ आता है और इस आईसी को ऑपरेट करता है। जब यह आईसी मेरा चालू होगा तो मेरा यह जो डिस्प्ले है इसका शो होगा और इसमें पावर आएगा और यह बताएगा, ठीक है। तो यहाँ पर मेरा वोल्टेज आता है। तो चलिए इस वोल्टेज को सबसे पहले देख लेते हैं यहाँ पर कि आ रहा है कि नहीं। तो यह डायोड तो हमें, हमें कोई दिक्कत नहीं डायोड में। डायोड तो देखिए यहाँ पर यह लगा हुआ है। तो इसके लिए हम ये देखिए रेजिस्टेंस को चेक करेंगे, क्योंकि यह डायोड से होकर सप्लाई और इस रेजिस्टेंस, रेजिस्टेंस द्वारा यह सप्लाई जो है मेरा यहाँ पर आया है। तो देख लेते हैं हमारा रेजिस्टेंस कि हमारा रेजिस्टेंस सही है कि नहीं, क्योंकि यह रेजिस्टेंस जो है दोस्तों द-, एक ओम्स से लेकर दस ओम्स तक यह रेजिस्टेंस लगता है। और यह रेजिस्टेंस भी एक प्रकार का फ्यूज है, क्योंकि अगर यह रेजिस्टेंस मेरा जल जाएगा, खराब हो जाएगा, कट जाएगा, तो मेरा पावर इसमें नहीं आएगा, मेरा किट में पावर चालू नहीं होगा। तो चलिए हम एक बार इस रेजिस्टेंस को भी चेक कर लेते हैं, और जब रेजिस्टेंस मेरा सही रहेगा तो इसमें भी मेरा मीटर कांटा शो करेगा।
तो दोस्तों यह देखिए, यह रेजिस्टेंस पर मेरा कांटा मीटर शो नहीं कर रहा है, ठीक है। तो चलिए हम एक बार आपको इस रेजिस्टेंस को बाहर निकाल कर और चेक करा देते हैं कि यह सही है कि नहीं। तो दोस्तों वीडियो को ध्यानपूर्वक अच्छी तरह देखिए, तभी आप पूर्ण रूप से समझ पाएंगे। ये देखिए दोस्तों, हमने इस रेजिस्टेंस को बाहर निकाल लिए। अब इस रेजिस्टेंस को देख लेते हैं शो करके मीटर से। तो देखिए दोस्तों, मेरा मीटर इस रेजिस्टेंस में नहीं बता रहा है, जबकि हमें इस रेजिस्टेंस को किसी भी प्रकार से यह मीटर शो नहीं कर रहा है। यह रेजिस्टेंस जो है दोस्तों मेरा कटा हुआ है, ठीक है। तो चलिए एक हम दूसरा रेजिस्टेंस ले लेते हैं न्यू, और उसके बाद दिखाते हैं। तो दोस्तों यह देखिए, इसमें पुराना वाला यह रेजिस्टेंस है। यह रेजिस्टेंस एक वाट का है और यह दस ओम्स का रेजिस्टेंस है। और यह देखिए मेरे पास दस ओम्स का रेजिस्टेंस है और दो वाट का है, ठीक है। तो वाटेज से कोई फर्क नहीं पड़ेगा, यह रेजिस्टेंस जो है वैल्यू दोनों का सेम है, यह रेजिस्टेंस इसमें काम कर जाएगा। और दोस्तों यह रेजिस्टेंस का है या रजिस्टर का है, दोनों का बात सेम है, ठीक है। तो यह पुराना वाला है तो इसको हम हटा देते हैं, यह मीटर शो नहीं कर रहा है। आपको एक बार फिर से चेक करके दिखाते हैं। यह देखिए रेजिस्टेंस, यह पुराना वाला, यह मीटर शो नहीं किया, इसको हम हटाते हैं, इसको किट से निकाल लेते हैं। और यह देखिए नया वाला रेजिस्टेंस, इसको हम मीटर से चेक कर लेते हैं। तो देखिए दोस्तों इसमें मेरा मीटर शो कर रहा है, तो ठीक है। तो हम अब हम इसमें वोल्टेज वगैरह कुछ भी नहीं चेक करेंगे। एक बार हम इस रेजिस्टेंस को लगा देते हैं और लगाने के बाद सप्लाई देकर इसमें चेक कर लेंगे कि यह स्टार्ट होता है कि नहीं। अगर किसी प्रकार से इसमें कोई और खराबी होगा तो मेरा जो है यह यह रेजिस्टेंस जो है जल जाएगा, कट जाएगा, या यह खराबी नहीं होगा तो यह किट जो है मेरा दोस्तों चालू हो जाएगा। तो हमारे समझ से दोस्तों यह रेजिस्टेंस लगाने के बाद यह किट चालू हो जाना चाहिए। तो चलिए हम लगाकर आपको दिखाते हैं। तो दोस्तों हम इस किट में रेजिस्टेंस को बैठा दिए हैं। अब चलिए इसको हम सोल्डिंग कर देते हैं। और सोल्डिंग करने के बाद इसका जो, जो बड़ा पिन है, फालतू का जो पिन है, इसको हम काट के देंगे, ठीक है। और काटने के बाद इसमें हम सप्लाई देकर चेक कर लेंगे कि यह मेरा सही हुआ कि नहीं। और दोस्तों इसमें जब भी हम सप्लाई देंगे तो सीरीज सप्लाई देंगे, ठीक है। इसको चेक करेंगे सीरीज सप्लाई में। अगर मेरा किट में किसी प्रकार के कोई खराबी होगा तो सीरीज सप्लाई देंगे तो उसमें बल्ब लगा हुए रहते हैं सीरीज बोर्ड में, तो मेरा सीरीज बल्ब जल जाएगा, शॉर्ट रहेगा तब, अन्यथा शॉर्ट नहीं रहने पर यह किट अपने आप जो है दोस्तों मेरा चालू हो जाएगा। और जब शॉर्ट रहने पर जब मेरा किट बल्ब जल जाएगा तो हमारा सामान इसमें कुछ भी खराब नहीं होगा, ज़्यादातर सामान खराब होने का चांस नहीं रहेगा। इसलिए दोस्तों सीरीज में बोर्ड में इसको चेक किया जाता है। तो दोस्तों अगर सीरीज बोर्ड आप बनाना जानते हैं तो ठीक है, अन्यथा आपको वीडियो के लास्ट में सीरीज बोर्ड बनाने का विधि आपको एंड स्क्रीन पर मिलेगा, आप वहां से वह वीडियो देख लीजिएगा। इसी वीडियो के लास्ट में आपको वह वीडियो सीरीज बोर्ड बनाने का विधि मिलेगा। और से भी और अगर आप टीवी वगैरह कुछ भी बनाना, देखना, समझना चाहते हैं या आप डीटीएच फ्री डिश बनाना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल पर जाकर सारा वीडियो देखिए। हम सारा वीडियो अपने चैनल पर डाले हुए हूँ और वहाँ से देखकर आप सीख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, ये तो हमने इसमें रेजिस्टेंस लगा दिया, ये देखिए ये रहा रेजिस्टेंस है। तो अब हम इसमें एक बार सप्लाई देते हैं और देखते हैं कि यह मेरा चालू होता है कि नहीं। तो ये देखिए हम यहाँ पर इसको रखते हैं और दोस्तों इसमें हम सप्लाई देते हैं सीरीज, और सीरीज सप्लाई देखिए दोस्तों हमारा यहाँ है इस बोर्ड में। और ये देखिए हम इसको ले लेते हैं और उसके बाद इसको ऑन करेंगे और इस पर जब दोनों पॉइंट को हम सटाएंगे, ये देखिए मेरा सीरीज बल्ब जल गया। ठीक है, यही सीरीज सप्लाई, यही सप्लाई को हम यहाँ पर टच करेंगे और टच करने के बाद देखेंगे कि यह जो इंडक्शन चूल्हा है चालू होता है कि नहीं। तो देखिए, ये देखिए दोस्तों, यह इंडक्शन चूल्हा चालू हो गया। ठीक है, मेरा इंडक्शन चूल्हा ऑन हो गया। तो मेरा जो प्रॉब्लम था केवल रेजिस्टेंस ही जला हुआ था, तो यह जो इंडक्शन चूल्हा है मेरा बिल्कुल ठीक हो गया। देख लीजिए एक बार पुनः आप यह डिस्प्ले देख लीजिए और यह सब एलईडी लाइट देख लीजिए। जब सप्लाई देते हैं तो यह ऑन हो जाता है, ये देखिए, और पंखा भी चल गया और सीटी की आवाज़ भी आ गई। तो दोस्तों यह इंडक्शन चूल्हा पूरी तरह ठीक हो गया है। तो अब हम इसको इस किट में बैठा कर और अच्छी तरह इसको कस देते हैं। अब इसमें किसी प्रकार का कोई दिक्कत नहीं है। अब इसमें हम फुल लाइन भी देंगे तो कोई प्रकार की दिक्कत नहीं होगा। चलिए आपको फुल लाइन भी देकर दिखा देते हैं। तो दोस्तों ये देखिए हमारा इस बोर्ड में फुल लाइन है, तो हम यहाँ पर इसको लगाते हैं। और दोस्तों जब हम फुल लाइन देंगे तो फुल लाइन में यह दोनों पॉइंट को हम आपस में नहीं सटाएंगे। सीरीज बल्ब ऐसा कि अगर सटाएंगे तो मेरा या तो सप्लाई ड्रॉप हो जाएगा, सप्लाई मेरा बंद हो जाएगा, या फ्यूज उड़ जाएगा मेरे सप्लाई में, या शॉर्ट लगेगा दोस्तों। तो ऐसा नहीं करना है। अब हम आपको देखिए, अब हम यहाँ पर इसको फुल लाइन सीरीज सप्लाई से हटाकर फुल लाइन देते हैं और यह बिल्कुल ठीक हो गया है। यह देखिए, ये चूल्हा में किसी प्रकार की अब कोई भी प्रकार की दिक्कत नहीं है। मेरा एलईडी बल्ब भी जल गया, डिस्प्ले भी जल गया, देख लीजिए। तो दोस्तों अब इसको हम अच्छी तरह से किट में बैठा कर कस देंगे, ठीक है। और कसने के बाद इसको सब कुछ ओके कर देंगे। यह जो मेरा इंडक्शन था पूरी तरह ठीक हो गया है। तो दोस्तों वीडियो अगर अच्छा लगे तो बाईं साइड अंगूठे के निशान को टच कर लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ ही घंटी बटन को टच कर नोटिफिकेशन को ऑल कर लीजिए। और भी इंडक्शन चूल्हा से किसी प्रकार के आप कोई वीडियो देखना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल पर वह वीडियो जाकर देख सकते हैं। तो धन्यवाद दोस्तों मेरा वीडियो देखने के लिए।